जब से इंसानी सेल का निर्मान हुआ है तब से मनुष का शरी लगातार बढ़ता ही जा रहा है बंदरों से लेकर मनुष के आज के रूप का सफर काफी बदलाव के बाद आया है जिसे होने में कई हजार सालों का समय लग गए है हमारा शरीर आज भी प्रकृति के अनुसार बदलता जा रहा है आये जाने की कुछ हजार साल बाद कैसा दीखेगा इंसान और संभावता क्या कैस शारेजिक और मानसिक बदलाव होंगे हमारे शरीर में आप देख रहे हैं फैक्ट जीनी बाल हो जाएंगी कायब कई हजार साल पहले इंसानों के शरीर में बहुत सारे बाल होते थे जो जानवरों की तरह हमें भी प्रकृति की तापमान से बचाते थे और इंसान के रहन सहन के तरीकाँ के कारण अब हमें इन बालों की जरुरत नहीं है जिसकी वज़े से इंसानों ने शरीर के 80 प्रतिशत बाल पहले ही खो दिये और इसी तेजी से आगे आने वाले सालों में ट्रहे सहे बाल भी शरीर से जढ़ जाएंगे सबी हो जाएंगे एक इने सब के जिस हिसाब से दुनिया भर के अलग-अलग नसलों के लोग मिलकर आने वाली पिड़े को पैदा कर रहे हैं ये पूरी तरह संभावित है कि आगे आने वाले सारी नसले तकरीवन एक जैसे दिखेंगी ना कोई गूरा होगा, ना कोई काला, ना कोई पाहडी, ना कोई जंगली सब एक ही रंग रूप के हो जाएंगे कम हो जाएंगी पैरों की उंगलिया जब इनसानों ने दो पैरों में चलना चलू किया उससे पहने हमारे पैरों की उंगलियां भी हमारे हाथों की तरह पकड़ बनाने के लिए स्माल होती है पर धीरे धीरे जब इनसान चलने के लिए सिर्फ अपने पैरों पर निर्भर हो गया तो इसने पैरों की पकड़ बनाने की शम्ता खो दी पैर का अंगुठा चलते वक्त शरीर का बैलन्स बनाने में इस्तमाल होता है पर पैर की साथ से छोटी उंगली का कोई उप्योग ही नहीं जिसके कारण ये और छोटी होती जा रही है और एक दिन गया भी हो जाएगी कमजोर और नाजुक शरीर हमारा और हमारे बच्चों का शरीर दवाईयों के अधीन होता जा रहा है जिसके वज़े से हमारे शरीर ने पहले ही हमारे शरीर के लिए जरूरी केमिकल्स बनाने बंद कर दिये है उपर से हमारा खान पान भी ऐसा हो गया है कि हमारे शरीर में किसी न किसी पोशेच तद्व की कमी रहती है इनी कम्यों के चलते शरीर की इशारे रिक और मांसिक कमजोरियां बढ़ती जाएंगी और हमारे भविश का इंसान शरीर से होगा कमजोर बड़ेगी लंबाई इंसानों के शरीर में एक बदलाव लगाता रहा आता जा रहा है वो है हमारी हाइड पिछले 70-200 सालों में इंसानों के एबरेज हाइड पहले से काफी सेंटिमेटर ज्यादा लंबी हो गई है तो इस चीज़ को अनमानित किया जा सकता है कि इसी रेट से हमारे शरीर की लंबाई आगे भी लंबी होती जाएगी और भविश का इंसान काफी लंबा होगा डिजिटल हो जाएगा आगे मशीनी अंगों से लेकर शरीर में लगी चिप तक उपर से नीचे डिजिटल हो जाएगा आगे हो सकता है इंसानों को मशीने दोरा मडिफाई करके भी बनाया जाए ताकि यह ज़्यादा सा कुशल हो सच्चाई में भविश का इंसान कैसा होगा यह सिर्फ इस बात में निर्भर करता है कि हम आज अपने सज़गी को कैसे जी रहे हैं तो दोस्तों अगर आपके वीडियो अच्छा लगते से लाइक जरू करें और कमेंट भी करें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ने किया तो तुरन सब्सक्राइब करें यह एकदम फ्री है मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अलवीदान